नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं safex कंपनी की ग्लाइड कीटनाशक की विशेषताओं के बारे में। जी हाँ किसान भाइयों, यदि आपकी फसलों पर किसान भाइयों रस चूसक कीटों का प्रकोप है तो किसान भाइयों safex कंपनी की जो ग्लाइड कीटनाशक है यह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। किसान भाइयों आज हम बात करने वाले हैं ग्लाइड कीटनाशक के टेक्निकल के बारे में, कैसे यह काम करता है, क्या इसमें हमें फीचर्स देखने को मिलते हैं, इसके साथ हमें safex कंपनी कौन सी फसलों पर ग्लाइड कीटनाशक के छिड़काव को रिकमेंड करती है, इसके साथ साथ कौन कौन सी फसलों पर या कौन कौन से कीटों को नियंत्रित करता है, क्या इसका हमें डोज लेना चाहिए, सारी विशेषताओं पर आपको डिटेल में जानकारी देंगे। तो किसान भाइयों वीडियो में आखिर तक ज़रूर बने रहें और सारी जानकारी हासिल करें। safex कंपनी का जो ग्लाइड कीटनाशक है किसान भाइयों, यह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम कीटनाशक है, यानी कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक कीटनाशक है। किसान भाइयों यह अपना जो काम है कॉन्टैक्ट एंड स्टमक पॉइजन के तरीके से अपना काम यह करता है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था, रस चूसक कीटों पर इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। किसान भाइयों बात कर लेते हैं इसके टेक्निकल के बारे में। तो जो इसमें हमें टेक्निकल देखने को मिलता है वो है acetamiprid, जो कि 20% s.p. फॉर्मुलेशन में हमें देखने को मिलता है। किसान भाइयों इसके हम एक खास फीचर के बारे में बात करते हैं तो इसमें हमें ट्रांसलेमिनार एक्शन देखने को मिलता है, यानी कि किसान भाइयों दवा का छिड़काव यदि आप पत्ते के एक भाग पर करते हैं तो इसका जो असर होता है पत्ते के दूसरे भाग पर भी हमें ऑटोमेटिकली देखने को मिलता है। बात कर लेते हैं किसान भाइयों कौन कौन सी फसलों पर हमें safex कंपनी ग्लाइड कीटनाशक के छिड़काव को रिकमेंड करती है। तो इसका छिड़काव आप कपास, मिर्च, टमाटर, आलू जैसी फसलों पर इसका छिड़काव कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत परेशानी हमें देखने को नहीं मिलती है। बात कर लेते हैं कौन कौन से कीटों को यह नियंत्रित करता है। तो किसान भाइयों यह एक रस चूसक कीटनाशक, जितने भी रस चूसक कीटों को यह काफ़ी अच्छे तरीके से नियंत्रित कर लेता है, जैसे कि जैसे thrips, white fly, mosquito bug जैसे और अन्य रस चूसक कीटों को यह काफ़ी अच्छे तरीके से नियंत्रित कर लेता है। बात कर ले लेते हैं इसके डोज के बारे में किसान भाइयों। तो इसका जो अनुमानित डोज है 40 से 60 ग्राम प्रति एकड़ की दर से आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों अनुमानित डोज में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि फसलों की स्टेजेस के हिसाब से हमें दवा का अलग अलग डोज लेना चाहिए। तो ध्यान में ज़रूर आपको ये रखना है, जब भी आप दवा का परचेज़ कर रहे हो तो दवा के बारे में जानकारी और दवा के बारे में डोज के बारे में कंसल्ट करना दुकानदार से ना भूलें। तो किसान भाइयों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही किसी जानकारी के साथ। धन्यवाद।